दोस्तों डिटी सी की बसे चलने वाली हैं और वह कुछ गाइडलाइन्स के साथ चलेंगे तो आप सभी से आग रहे हैं कि यदि आप किसी बस के अंदर 15 या 16 व्यक्तियों से जादे उस बस के अंदर यात्रियों को देखें कि उस बस में करप्या करके ना चड़ें हैं वह आपके सुरक्षा के लिए अति आवश्चक है क्योंकि जो बस में लोग यात्री कर रहे हैं कुछ सी को कुछ पता नहीं है कि वह है कोरोना इफेक्टिव है या नहीं और परिचालक तथा मार्शल को फोर्स ना करें कि वो निर्धारित सवारियों से अधिक सवारी ले करके चलें यह आपकी सुरक्षा के लिए है तथा जो गौर्मेंट इंप्लोईज है या प्राइवेट इंप्लोईज भी है उनसे आग रहे है कि वह बसों में यात्रा ना करें दोस्तों बसों में यात्रा ना करें वह अपने साधनों का जिससे वो जैसे स्कुटर, बाइक, कार इस परकार के साधनों का परियोग करें इससे आप अधिक सुरक्षित रहेंगे चुकि बस में मालूम नहीं है कि कौन सवारी कौरोना संक्रिमित है और कौन नहीं तो दोस्तों पैसा इतनी बड़ी चीज नहीं है आपका स्वास्त सबसे बड़ा है तो मैं दिल्ली वाश्यों से कहना चाहता हूँ कि डिटी सी की बस में यात्रा कम से कम करें और उसी परकार से मैट्रों में भी जहां तक हो सके यात्रा ना करें आप अच्छे परकार से जानते हैं कि एसी किस परकार से कारिय करता है चुकि एसी की जो एयर है वो उसी में वहीं पर सर्कुलेट होती रहती है वह बाहर नहीं जाती तो मेरा आप सभी से आग रहे हैं कि डिटी सी की बस और दिल्ली मेट्रों या कहीं और की भी मेट्रों या सिटी बस किसी भी सहर की यदि चल रही हैं उनमें आप कम से कम यात्रा करें यह आपके लिए, आपके परिवार के लिए अच्छा रहेगा, आपके स्वास्ते के लिए अच्छा रहेगा सरकार है, उसको करना पड़ता है यह कारी है सरकार बसे चलाएंगी भी चुकि पूर्ण रूप से यह भी नहीं हो सकता कि उनको खड़ी करके रखा जाए जो बहुत ही नीडी हैं जिनके पास कोई साधन नहीं है किवल बस का प्रियोग वही करें थैंक यू एंड धन्यावाद तथा मेरा DTC और मेट्रो से आग रहे है कि वह सुनिश्चित करे कि उनकी बसों में किसी भी परकारसेर किसी भी इस्तिती में गाडलाइंस का उलंगन ना हो थैंक यू एंड बाइबाइब